नमस्कार दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि अगर आपके पास Realme 11x 5G mobile है और आप उसमें switch off नहीं कर पा रहे हो, यानी कि पावर बटन जब भी आप प्रेस कर रहे हो तो आपके सामने भी कुछ इस तरीके से गूगल का असिस्टेंट आ जा रहा है, तो इसको फिक्स कैसे करेंगे चलिए मैं आपको बताने वाला हूँ। तो इसको फिक्स करना गाइज बहुत ही सिंपल है, चलिए मैं आपको बताता हूँ कैसे आप इसको फिक्स कर सकते हो। तो इसको फिक्स करने के लिए सबसे पहले आपको सेटिंग में जाना है। सेटिंग में जाने के बाद ऊपर जो सर्च बार दिया गया है सर्च बार पे क्लिक करना है और यहाँ पर लिख देना है P R E double S. जैसे आप प्रेस लिखेंगे तो यहाँ पर सेकंड नंबर पे ऑप्शन आ रहा है press and hold power button, इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद फिर से इस वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। यहाँ पर दो ऑप्शन आपको मिल जाएंगे, वॉइस असिस्टेंट और पावर मेनू। इस पर आपको सेलेक्ट करना है पावर मेनू पे। अब आप बैक जाएंगे तो पावर बटन को प्रेस करेंगे तो आपके पास switch off करने का ऑप्शन आ जाएगा और रीस्टार्ट करने का ऑप्शन आ जाएगा।